पांडुना में शिवाजी चोक पर शिवाजी महाराज की प्रतीमा का अनावरण हुआ कमलनात द्वारा शिवाजी महाराज का अनावरण किया गया जिसमें महाराश्ट के पूर्वुमंत्री आदित्य उद्धर उठाकरे भी मौजूद थे वो कॉंग्रेस के सामसद नकुनात की अधिक्षिता में अनावरण कारिक्रम संपन हुआ सभा को संभूदित करते हुए कमलनात ने शिवराज सरकार पर निशाना साधा जिसमें कमलनात ने कहा देश में इन्होंने सनातन का मुद्ध उठाया है भारत सनातन धर्म का देश है क्या मुझे खड़े होके या आपने आपको कहना है मैं पुरुश हूँ लोगों को अब ये बताना पड़ रहा है कि हम हिंदू है और कमलनात ने कहा कि इस बार कॉंग्रिस को जीदना है भाचपा संपूर्ण देश में इंडिया का नाम बदलना चाहती है जबकि इंडिया भारत हिंदूस्तान यह सारे लोग सारा देश हमारा अपना है भाचपा की इन विघटनकारी नीतियों और देश को बाटने के पश्यंत्रों के कारण आज शिव सेना कॉंग्रिस इंडिया के साथ है भाचपा की इन नीतियों के कारण ही अब दिल्ली आपकी नहीं सुनती है उक्त आक्रमक उद्गार आज स्वर गिय बाला साहिब ठाकरे के पोतेव महाराश के पुर्व मुख्यमंत्री उद्दव ठाकरे के पुत्र आदित्य ठाकरे ने शिवाजी महाराज की प्रतिमा के अनावरन के अवसर पर व्यक्त किये उन्होंने अपने उद्बोधन में बाला साहिब की यलगार जैभवानी जैशिवाजी का उल्ले करते हुए अपने हिंदी माराथी मिश्टित भाशा में आमजन में रोज भरा अदित्य ठाकरे ने पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ जी की प्रशंसा करते हुए कहा कि आप दिनांग वत्ति थी बताईए जब आप पूर्ण मुख्यमंत्री पत की शपत लेंगे मैं भोपाल आने के लिए टिकेट बुक कराना चाहता हूँ आदित्य ठाकरे ने अपने उद्बोधन में यह भी कहा कि मोदी सरकार भहेबीत है इसलिए वह इंडिया का नाम बदलना चाहती है कल को जब कमलनाथ साहब चुनाओ जीत कर हमारे यह प्रचार करने आएंगे तब भाच पर शायद अपना चुनाओ चिन्ने भी बदल देगी इस अफसर पर श्री कमलनाथ ने स्वर्गिय बाला साहब ठाकरे और कॉंग्रेस के संबोधन पर अपने वचार व्यक्त करते हुए कहा कि विस्वयम बाला साहब से मिले थे और उन्होंने जनहीत वराष्ठ हीत में सदेव कॉंग्रेस का सायोग किया है कमलनाथ ने इस अतिहासिक अफसर पर समस्त पांडूना वासियों को अपनी हार्दिक शुकाम नैदी सांजत नकुलनाथ ने आज के दिन को अतिहासिक बताते हुए पांडूना वासियों से ने वेदन किया कि वे छत्रपती शिवाजी महाराज की प्रतिमा को नगर की शान या किसी चोक के पहचान तक सिमित न रखें बलकि समस्त बुजुर्गन आने वाली पीडी को शिवाजी महाराज की शौर गाथाएं सुनाएं ताकि हमारी नई पीडी में राष्ट भक्ती की भावना कूट-कूट कर भर सकें।